नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जो भी हमारा BARC NRB में रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है कैटेगरी फर्स्ट और कैटेगरी सेकंड वालों के लिए, उनके एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो देखिए, जो हमारा पीडीएफ है उसी का ऑफिशियल पीडीएफ है एडवर्टाइजमेंट वाला। और यहाँ पर जब दोस्तों हम लोग नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उसके एग्जाम पैटर्न के बारे में सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जब हम लोग नीचे जाएंगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सिलेक्शन मेथड बताया गया है। कैटेगरी फर्स्ट वालों के लिए यहाँ पर बताया गया है कि written examination of one hour duration, यानी कि जो कैटेगरी फर्स्ट वाले स्टूडेंट रहेंगे उनके लिए जो एग्जाम कराया जाएगा एक घंटे का कराया जाएगा, जिसमें कि आपके 40 ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। अगर आपके एक क्वेश्चन सही होगा तो आपको तीन नंबर दिया जाएगा और अगर आपका एक क्वेश्चन गलत होगा तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा। ठीक, कह रहे the syllabus for the said examination will be based on subject at diploma या बीएससी लेवल। तो जो कैटेगरी फर्स्ट के स्टूडेंट रहेंगे, अगर आपने डिप्लोमा से फॉर्म भरा है तो डिप्लोमा से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बीएससी से फॉर्म भरा है तो बीएससी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक, ये हो गया। बाकी जो भी स्टूडेंट उससे क्वालिफाई करेंगे रिटन एग्जामिनेशन को, उसको क्या है इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट किया जाएगा, शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। ठीक, बाकी इंटरव्यू के लिए कितने स्टूडेंट बुलाए जाएंगे ये निर्भर करेगा एनआरबी पर। ठीक, ये हो गया कैटेगरी फर्स्ट वालों के लिए। अब यहाँ पर देखिए कह रहा है the final selection will be based on the performance of the candidate in the interview only, यानी कि कह रहा है जो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा कैटेगरी फर्स्ट वालों का वह सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू जो होगा सिर्फ उसी पर निर्भर करेगा। ये तो कैटेगरी फर्स्ट वालों के लिए हो गया। अब कैटेगरी सेकंड वालों के यहाँ लिए यहाँ पर दिया गया है कि the selection process will consist of test in three stage, first, second और थर्ड। तो जो स्टूडेंट आईटीआई के हैं या ट्वेल्थ के हैं वो कैटेगरी सेकंड के अंतर्गत आएंगे और उनका जो यहाँ पर सिलेक्शन होगा तीन प्रोसेस में होगा, स्टेज फर्स्ट, स्टेज सेकंड और स्टेज थर्ड, तीन स्टेज होगा, जिसमें से आपका जो पहला स्टेज रहेगा वो रहेगा आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट। ठीक, जो कि आपका स्क्रीन एग्जामिनेशन रहेगा, यानी कि यह एग्जाम सिर्फ और सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, इससे आपका फाइनल मेरिट नहीं तैयार किया जाएगा। ठीक, और यहाँ पर देखिए करें screening examination to be held to short listed candidate, यानी कि जो स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाएंगे या शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उनको स्टेज फर्स्ट के लिए बुलाया जाएगा। कह रहा था format of the screen examination will be common for all the trade and will be following format, यानी कि कह रहा है कि जो आपका स्टेज फर्स्ट होगा यह सभी स्टूडेंट के लिए समान होगा जो कैटेगरी सेकंड के स्टूडेंट रहेंगे, सभी डिसिप्लिन या ट्रेड वालों के लिए। ठीक, जो आपका एग्जाम पैटर्न होगा यहाँ पर बताया गया कि आपके जो क्वेश्चन रहेंगे वह पचास क्वेश्चन रहेंगे और चारों के चार यहाँ पर पचास क्वेश्चन जो रहेंगे ये आपके चार ऑप्शनल रहेंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के आपके क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से आपके मैथमेटिक्स के बीस क्वेश्चन रहेंगे, साइंस के बीस क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस के दस क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप लोग इसका BARC का प्रीवियस ईयर पेपर देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। पूरा प्लेलिस्ट हमने यहाँ पर डाल दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर जाके अपना प्रीवियस ईयर का पेपर चेक कर सकते हैं, सेम इसी पैटर्न पर है। ठीक, तो यहाँ पर ये हो गया इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में। और यहाँ पर बताया गया है कि दूसरे नंबर पर कि एक क्वेश्चन अगर आपका सही होगा तो आपको तीन नंबर दिया जाएगा, अगर एक क्वेश्चन गलत होगा तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा। अगला है कि all candidate with mark less than forty percent in general category, यानी कि जो भी स्टूडेंट जनरल कैटेगरी के रहेंगे अगर वो चालीस परसेंट से कम लाते हैं और बाकी जो रिजर्वेशन कैटेगरी वाले हैं अगर वो थर्टी परसेंट से कम लाते हैं तो उनको क्या है डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, यानी कि स्क्रीन आउट कर दिया जाएगा। तो जनरल वाले कैटेगरी को कम से कम चालीस परसेंट से ज़्यादा लाना है, बाकी S C S T O B C और जो भी कैंडिडेट हैं उनको तीस परसेंट से ज़्यादा लाना स्टेज फर्स्ट में अनिवार्य है, तभी वो लोग स्टेज फर्स्ट क्वालिफाई करेंगे, अन्यथा वो लोग बाहर हो जाएंगे। स्टेज टू यहाँ पर जो है वो आपका एडवांस टेस्ट रहेगा। एडवांस टेस्ट में यहाँ पर देखिए बताया गया है, कह रहा है all candidate screened in stage first will be allowed to undertake stage two advance test in their respective trade. कह रहे हैं जो भी स्टूडेंट स्क्रीन, स्क्रीनिंग टेस्ट जो होगा स्टेज फर्स्ट का, अगर वो उसे पास कर लेते हैं तो उनको एडवांस टेस्ट स्टेज टू के लिए आपके ट्रेड का जो एग्जाम होगा एडवांस टेस्ट उसके लिए आपको बुलाया जाएगा। ठीक, कह रहे हैं जो आपका ट्रेड टेस्ट कराया जाएगा इसमें आपके पचास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, फोर ऑप्शनल रहेंगे, दो घंटे का आपको समय प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक, तो दो घंटे में आपको पचास क्वेश्चन करने रहेंगे। एक क्वेश्चन सही होगा तो आपको तीन नंबर दिया जाएगा, एक क्वेश्चन गलत होगा तो एक नंबर काट लिया जाएगा। अब यहाँ पर आके और बताया गया है, कह रहे हैं candidate with mark less than thirty percent in general category, यानी कि यहाँ पर भी ये लोग कह रहे हैं कि अगर आपका एडवांस टेस्ट में अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो तीस परसेंट से ज़्यादा लाना अनिवार्य है, और अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी के हैं O B C S C S T तो कम से कम आपको बीस परसेंट से ज़्यादा लाना अनिवार्य है, अन्यथा आपको बाहर कर दिया जाएगा। किस ठीक, बाकी यहाँ पर कह रहा है कि merit list of candidate will be prepared after stage two based upon the score obtained in stage two only. कह रहा है कि जो आपको मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा कैंडिडेट का स्टेज टू पर निर्भर करेगा, और यह स्टेज टू में आपने कितना नंबर पाया है सिर्फ इसी पर आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। ठीक, कह रहा है in the event of tie the following criteria shall be adapted in sequence for deciding the position in the merit list. कह रहा है मेरिट लिस्ट में कैसे पोजीशन रखे जाएंगे, कह रहा है कि जो भी स्टूडेंट स्टेज टू में ज़्यादा मतलब कम निगेटिव मार्किंग किए रहेंगे स्टेज टू में, जिनका निगेटिव मार्किंग कम होगा उनको सबसे पहले वरीयता दी जाएगी और स्टेज फर्स्ट में जिनका नंबर ज़्यादा होगा उनको भी वरीयता ज़्यादा दी जाएगी। और बताया गया है जो कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका कि स्टेज फर्स्ट में निगेटिव मार्किंग कम है उनको वरीयता ज़्यादा दी जाएगी। अगला कह रहा है कि जो भी स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि स्टेज फर्स्ट के मैथमेटिक्स में पॉजिटिव मार्क्स ज़्यादा हैं उनको वरीयता पहले दी जाएगी। और कह रहा है कैंडिडेट जो भी ऐसे हैं जो उनका कि पॉजिटिव मार्क स्टेज फर्स्ट में साइंस में सबसे ज़्यादा है उनको वरीयता दी जाएगी। और कह रहे हैं यहाँ पर कैंडिडेट आर्डर इन एज, यानी कि कह रहा है कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म पर जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा रहेगा उसी के ओल्डर के अनुसार आपका क्या होगा, वरीयता दी जाएगी। आगे यहाँ पर बताया गया है कि candidate shall undertake the preliminary and advance test on the same day, यानी कि कह रहे हैं यहाँ यहाँ पर आपका स्टेज फर्स्ट है और स्टेज सेकंड है, ये दोनों का दोनों पेपर एक ही दिन आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो सुबह के टाइम में आपका स्टेज फर्स्ट रहेगा और जो भी स्टूडेंट स्टेज फर्स्ट क्वालिफाई करेंगे उनका शाम को क्या होगा, स्टेज टू करा दिया जाएगा। ठीक, इसके बाद यहाँ पर देखिए स्किल टेस्ट है, तो स्किल टेस्ट इसके बाद जो आपका रहेगा तीसरा टेस्ट जो है आपका स्किल टेस्ट का है। अब यहाँ पर देखिए स्किल टेस्ट के बारे में भी हम लोग देख लेते हैं क्या है यहाँ पर इनका प्रोसेस। तो यहाँ पर देखिए बताया क्या है कि based upon the merit list prepare after stage two candidate will be shortlisted for stage three skill test in each trade. यानी कि कह रहा है कि जो भी स्टेज टू के बाद आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, जो भी स्टूडेंट स्टेज टू क्वालिफाई किए रहेंगे उनको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा स्टेज थर्ड के लिए, जो कि आपका स्किल टेस्ट का होगा सभी ट्रेड के लिए। ठीक, करे the number of candidate short listed for skill test will depend upon the number of candidate qualifying for stage 2 but not exceed 4 to 5 times the number of vacancy in each trade। कह रहे हैं यहाँ पर कि जो भी स्टूडेंट शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए, ये निर्भर करेगा कि स्टेज टू में कितने स्टूडेंट ने क्वालिफाई किया है, बट ये जो नंबर ऑफ वैकेंसी रहेगा उससे चार से पाँच गुना ही स्टूडेंट ये लोग बुलाएंगे स्किल टेस्ट के लिए। तो नंबर ऑफ वैकेंसी का चार से पाँच गुना ही स्टूडेंट बुलाए जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए। ठीक, तो यहाँ पर कह रहा है कि स्टेज थर्ड के लिए कितने स्टूडेंट रिजर्व किए जाएंगे या एन आर बी निर्भर करेगा। ठीक, बाकी कह रहा है जो स्किल टेस्ट होगा आपका या गो या नो गो बेसिस पर निर्भर होगा। और आगे बताया गया है candidate clearing the skill test shall be shortlisted and empanelled in order of merit based upon secure in stage two. यानी कि स्टेज टू में आपने जो मार्क प्राप्त किया है उसी के आधार पर यहाँ पर आपको शॉर्टलिस्ट और इम्पैनल्ड किया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। बाकी यहाँ पर कहा गया है कि the number of candidate empanelled in main list shall not exceed the number of vacancy advertise. कह रहे हैं जो मेन लिस्ट निकाला जाएगा उसमें नंबर ऑफ वैकेंसी जितने रहेंगे एडवर्टाइजमेंट के समय उतने ही बुलाए जाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं। कह रहे a waiting list of equal number of candidate as in the main list shall be made by operation only in case candidate in the main list do not report for joining. कह रहा है कि वहाँ पर वेटिंग लिस्ट भी इक्वल नंबर में आपके जारी किए जाएंगे, अगर कोई स्टूडेंट ज्वाइनिंग नहीं करता तो आपका सिलेक्शन वहाँ पर हो जाएगा। ठीक, यही इसका एग्जाम पैटर्न और सिलेबस है। अगर आप लोग दोस्तों प्रीवियस ईयर का पेपर देखना चाहते हैं, स्टेज फर्स्ट का हो या स्टेज सेकंड का हो, तो उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं पूरा प्लेलिस्ट का, वहाँ पे 26 से 27 वीडियो है, आप उसे जाके जरूर देख लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।